आज हम बनाएंगे कच्चे चावल से बनने वाला नाश्ता, जो आपने शायद ही सुना और देखा होगा। ये नाश्ता बहुत ही टेस्टी बनता है, एकदम फूला फूला, बाहर से क्रिस्पी, अंदर से सॉफ्ट और मज़ेदार तो इतना है खाने में कि ये बचेंगे ही नहीं, जैसे जैसे आप बनाएंगे वैसे वैसे ख़त्म हो जाएंगे। इतना टेस्टी नाश्ता है, बच्चे से बड़े सभी इसे बहुत पसंद करते हैं। बारिश का मौसम चल ही रहा है तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको आज की ये नाश्ते की रेसिपी पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें।
अगर आपको मेरी recipes अच्छी लगती हैं तो channel को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर ऑन करें, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो डालूँ आपको उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके।
नाश्ता बनाने के लिए हमें यहाँ पे कच्चा चावल चाहिए होगा। कच्चे चावल को आपको भिगो के रखना होगा। कम से कम एक से दो घंटे के लिए आप कच्चे चावल को भिगो के ले सकते हैं। चावल आप कोई सा भी ले सकते हैं, ये नाश्ता किसी भी चावल से बन जाएगा। अगर ज़्यादा ही स्टार्च वाला चावल है तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, लेकिन चावल कोई भी चल सकता है। चावल को हमें क्या करना है, वॉश करके सीधा इसे डाल डाल देते हैं ब्लेंडिंग जार में और इसे पीस लेना होगा, यानी इसका जो पेस्ट है वो तैयार करना होगा। इस तरह से आपको चावल का स्मूथ पेस्ट तैयार होके मिल जाएगा, कोई पानी वगैरह कुछ नहीं डालना है, इसी तरह से तैयार कर लेना है। फिर यहाँ पे हम सूजी को भिगो के रखेंगे। तो आधा cup सूजी को एक बोल में डाल देते हैं। मैंने यहाँ पे सूजी बारीक ली है, आप कोई सी भी ले सकते हैं। फिर इसमें डाल देते हैं पानी। तो पानी आपको इतना डालना है, ये जो सूजी है ना अच्छे से डिप हो जाए। सूजी को सिर्फ हमें दो मिनट के लिए पानी में भिगो के रखना होगा और जब दो मिनट हो जाएंगे तो सूजी को हमें छानना होगा, जो भी ये पानी है सारा निकालना होगा। तो अच्छे से इसे स्क्वीज़ कर देते हैं, सारा पानी इसका निकाल देंगे और जैसे ही पानी निकल जाएगा उसके बाद हम इसे हम पीस लेते हैं चावल के बैटर के साथ में। तो जार को हम फिर से चलाएंगे सूजी को अच्छे से इसमें मिक्स करने के लिए। सूजी भी इसमें अच्छे से पिस जाएगी, अच्छे से मतलब ब्लेंड हो जाएगी। तो इसे एक बार ब्लेंड कर लेते हैं, बस हल्का सा ही ब्लेंड करना है और आपको ये स्मूथ सा पेस्ट बन के मिल जाएगा। आप देख सकते हैं कोई भी इसमें चावल का कण नहीं दिख रहा है, बिल्कुल स्मूथ जैसे क्रीम होती है ना, इस तरीके का पेस्ट आपका तैयार होगा। पानी आपको बिल्कुल नहीं डालना है, ध्यान रखें। अभी जो सेम जार है इसी में हम आलू को पीस लेते हैं। दो मीडियम साइज़ के आलू को मैंने उबाल लिया है और इस तरह से छोटे टुकड़ों में काट लिया है ताकि इसका जो पेस्ट है बिल्कुल स्मूथ बने। तो आलू को उबाल के काट लें और ये जो आलू है पीसना होगा आपको और सीधा इसे ट्रांसफ़र कर देते हैं सेम बोल में। तो जिसमें चावल और सूजी का बैटर है इसी में हम आलू को भी डाल देते हैं। आप देख सकते हैं आलू तो एकदम क्रीम जैसे ही दिख रहे हैं। अब ये जो क्रीमी सा हमारा बैटर तैयार हो गया है इसे हमें अच्छे से मिक्स करना होगा। सारी चीज़ों को वेल कंबाइंड कर दें। आलू को आपको बैटर में अच्छे से मिक्स करना है। आप देख सकते हैं ये कितना थिक और एकदम क्रीमी सा है। आपको पानी बिल्कुल नहीं डालना है, ध्यान रखें। पानी सिर्फ इतना ही गया होगा जो चावलों में थोड़ा बहुत था, इसके अलावा इसमें बिल्कुल भी एक बूंद भी पानी नहीं जाएगा। तो आपको इसको लगातार चलाते रहना है, मतलब दो से तीन मिनट के लिए आप इसे लगातार चला लें ताकि थोड़ा फूल सा जाए, फ्लफीनेस आ जाए इसमें।
इसी के साथ इसमें जीरा डाल देते हैं एक्स्ट्रा फ्लेवर देने के लिए, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। और चिली फ्लेक्स डाल देते हैं, आप चाहें तो हरी मिर्ची का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। थोड़ी सी हींग डाल देते हैं, इसका, इससे भी बहुत अच्छा टेस्ट आ जाता है। और फिर ये डाल देते हैं करी पत्ता। करी पत्ता को मैंने काट लिया है। तो इस तरह से कटे हुए करी पत्ता जब आप खाएंगे वो दिखने में बहुत टेस्टी लगते हैं। फिर नमक डाल देते हैं, आप चाहें तो हरा धनिया भी डाल सकते हैं। तो स्वाद के हिसाब से या एक छोटा चम्मच नमक डालें। तो अच्छे से हमें सारी चीज़ों को मिक्स करना होगा। आप देख सकते हैं ना तो इसमें पानी गया है और ना ही इसमें कोई सोडा वगैरह जाएगा। ये ऐसे ही इतने ज़्यादा फूलेंगे कि आप देखते ही रह जाएंगे। तो बस आपको हाथों में लेना है इस तरीके से और इस तरह से आपको ड्रॉप कर देना है बैटर को। तेल को पहले से गर्म होने के लिए रख दें। जैसे ही तेल गर्म होगा उसके बाद बैटर को आपको ड्रॉप करना है। इसे बनाने के लिए तेल आपका अच्छा गर्म होना चाहिए। आप देख सकते हैं जैसे जैसे मैं बना रही हूँ ना, ये तलता जा रहा है। आप में से कितने लोगों ने तो कढ़ी के लिए पकौड़ी बहुत बार बनाई होगी, बस वही सेम प्रोसेस है। मतलब आपको ड्रॉप इसी तरह से करना है। अगर आपको डर लग रहा है आपने पकौड़ी वगैरह कभी नहीं बनाई है तो आप स्पून का इस्तेमाल करें, स्पून से ड्रॉप कर दें बैटर को, उससे भी आपके जो पकौड़े हैं ना बड़े अच्छे बन जाएंगे। तो आप देख सकते हैं हमारे पकौड़े तल के ऊपर आ गए हैं। इनको अपने आप से ऊपर आ जाने दें। जब ये ऊपर आके फ्लोट होने लगेंगे उसके बाद आपको इस पर स्पैचुला चलाना है और इन्हें अलट पलट करते हुए फ्राई कर लेना है। इन्हें हमें तलना तो अच्छे से है, लेकिन ध्यान रखें इन पे बहुत ज़्यादा डार्क कलर नहीं आएगा, हल्का सा गोल्डन कलर आ जाएगा, उसी स्टेज पे आपको निकाल लेना है। अगर आप इसे डार्क करेंगे तो उनका टेस्ट बिगड़ जाएगा। इसमें हमने सारी सफ़ेद चीज़ें इस्तेमाल की हैं, जैसे चावल वाइट हो गए, सूजी वाइट हो गई और साथ में इसमें हमने आलू भी सफ़ेद इस्तेमाल किया है, तो ये थोड़ा वाइट नाश्ता ही रहेगा। आप देख सकते हैं इस पर कितना अच्छा गोल्डन सा कलर आ गया है, अच्छे से तल गए हैं। तो बस इसी तरह से सारे नाश्ते को हम तल के तैयार कर लेते हैं। और आप देख सकते हैं बनाना कितना आसान है, ना तो बैटर को आपको रखना होगा ना ही फर्मेंट करना है। आप देख सकते हैं बस इमीडिएटली बैटर तैयार किया और ये पकौड़े हमने तल लिए। बारिश के मौसम में और चाय में तो इनका टेस्ट बहुत ही मज़ेदार आता है और बच्चे भी इसे बहुत पसंद करते हैं क्योंकि इसमें तीखा नहीं होता है, खाने में बहुत ही टेस्टी और फूले फूले लगते हैं। इन्हें खा के मज़ा ही आ जाएगा, एक बार ज़रूर ट्राई करें। नॉर्मल पकोड़े तो हम हमेशा खाते हैं बेसन के, ये पकौड़ों की बात ही अलग है, इन्हें एक बार ज़रूर बनाएं। तो सारे ये जो पकौड़े हैं ना तल के तैयार हो गए हैं, बहुत ही झटपट तैयार हो गए हैं और तलने में भी ज़्यादा समय नहीं लगता है। तो पकौड़े जब तैयार हो जाएंगे तो इन्हें निकाल के प्लेट में ट्रांसफ़र कर देते हैं। आप देख सकते हैं कितने ज़्यादा क्रिस्पी बने हैं। तो फूले फूले हमारे चावल के पकौड़े तैयार हो चुके हैं, जो खाने में बहुत ही टेस्टी हैं, बाहर से एकदम क्रिस्पी हैं चावल और सूजी की वजह से और आलू की वजह से ये अंदर से सॉफ्ट है। आलू का भी बहुत सेटल सा टेस्ट आता है जो बहुत ही अच्छा लगता है। इसे आप ग्रीन चटनी या अपने पसंद की चाय के साथ सर्व करें। अगर आपको आज की ये रेसिपी पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। फिर मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ।